हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका VIDHIKPEDIA पे। आज का हमारा टॉपिक है VICARIOUS LIABILITY. जनरली एक पर्सन को उसके खुद के एक्ट्स के लिए लायबल माना जाता है, लेकिन कई केसेस में उस व्यक्ति को रिस्पॉन्सिबल माना जाता है जबकि टॉर्ट किसी और व्यक्ति ने कमिट किया होता है। इसे हम VICARIOUS LIABILITY के नाम से जानते हैं। ये क्वी फेसिट पर एलियम फेसिट पर से के मैक्सिम पे डिपेंड करता है, जिसका मतलब होता है कि कोई व्यक्ति ये एक्ट करता है जबकि किसी और व्यक्ति को कानून के अनुसार वो कार्य खुद करना चाहिए। VICARIOUS LIABILITY जनरली चार प्रकार के होते हैं। पहला एजेंट प्रिंसिपल रिलेशनशिप, दूसरा पार्टनर्स, तीसरा मास्टर सर्वेंट, चौथा employer and independent contractor. Agent principal relationship, एक एजेंट वो पर्सन होता है जो किसी और व्यक्ति के बिहाफ पे कार्य कर रहा होता है, मतलब कि उसके प्रिंसिपल के बिहाफ पे। इसीलिए अगर कोई एजेंट कोई भी रॉन्गफुल एक्ट करता है अपने एम्प्लॉयमेंट के ड्यू कोर्स में, तो उसके प्रिंसिपल को लायबल माना जाएगा उसके एक्ट के लिए। मान लीजिए कि कोई एजेंट कोई एक्टिविटी करता है अपने प्रिंसिपल के एब्सेंस में, लेकिन वो उसके प्रिंसिपल को फेवर करता है, हालाँकि प्रिंसिपल उस एक्ट के बारे में नहीं जानता हो, फिर भी प्रिंसिपल को रिस्पॉन्सिबल माना जाएगा उस एजेंट के एक्ट के लिए, क्योंकि वो प्रिंसिपल के बेनिफिट के लिए काम किया गया था। दूसरा होता है पार्टनर्स। एक पार्टनर अगर कोई टॉर्ट कमिट करता है तो सभी पार्टनर्स को इक्वली लायबल माना जाता है। जैसे कि हैमलिन वर्सेस ह्यूस्टन केस में एक पार्टनर ने प्लेंटिफ क्लर्क को ब्राइब कर दिया था उस कुछ कॉन्फिडेंशियल इंफॉर्मेशन लेने के लिए उसके एम्प्लॉयर के फर्म के बारे में। कोर्ट ने यह डिसाइड किया कि सभी पार्टनर रिस्पॉन्सिबल हैं जबकि टॉर्ट किसी एक ने कमिट किया था। तीसरा होता है मास्टर एंड सर्वेंट। मास्टर को लायबल माना जाता है हर उस रॉन्गफुल एक्ट या टॉर्ट के लिए जो कि उसके सर्वेंट द्वारा किया जाता है उसके एम्प्लॉयमेंट के ड्यू कोर्स में। और हालाँकि सर्वेंट भी लायबल होता है, लेकिन मास्टर जो है वो सिर्फ उसके एक्ट के लिए ही लायबल नहीं होता, बल्कि उस चीज़ के लिए भी लायबल होता है जो कि उसके एजेंट ने एक्ट किया होता है बिना एक्सप्लिसिटली ऑथराइज्ड हुए हुए ये भी। ये प्रिंसिपल ऑफ रेस्पोंडेंट सुपीरियर पे डिपेंड करता है, मतलब कि let the principal be liable. चौथा होता है एम्प्लॉयर और इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर। जनरली एक एम्प्लॉयर को लायबल नहीं माना जाता है टॉर्ट के लिए उसके इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर द्वारा किए हुए, लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसे होते हैं जहाँ एम्प्लॉयर को लायबल माना जाता है, जैसे कि पहला, एम्प्लॉयर उस टॉर्ट के लिए लायबल होता है जो उसने खुद कमिट किया होता है। दूसरा, एम्प्लॉयर उस टॉर्ट के लिए लायबल होगा जो कि उसने ऑथराइज किया होता है अपने इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर को। तीसरा, स्ट्रिक्ट लायबिलिटी वाले टॉर्ट्स में। और चौथा, इंडिपेंडेंट कॉन्ट्रैक्टर के किसी नेग्लिजेंस की वजह से।
अब जान लेते हैं क्या होती हैं पोजीशंस इंग्लैंड और इंडिया में VICARIOUS LIABILITY. तो इंग्लैंड में कॉमन लॉ के अंतर्गत क्राउन को स्यू नहीं किया जा सकता था किसी टॉर्ट के लिए, लेकिन क्राउन प्रोसीडिंग एक्ट 1947 के बाद क्राउन को भी लायबल माना गया उन टॉर्ट्स के लिए जो कि उसके सर्वेंट द्वारा कमिट किए जाते थे। वहीं इंडिया में स्टेट को वाइकेरियसली लायबल माना जाता है कुछ एक्ट के लिए, जब तक वो ये क्लेम ना करे कि ये एक्ट सोवरेन फंक्शन के लिए कमिट किया गया है। अब आते हैं VICARIOUS LIABILITY से रिलेटेड कुछ केस लॉस पे। तो पहला केस लॉ है state of Rajasthan versus Mrs Vidyavati. इस केस में विद्यावती के हस्बैंड एक एक्सीडेंट में मर जाते हैं जो कि एक गवर्नमेंट ड्राइवर द्वारा किया जाता है जब वो नेग्लिजेंटली एक गवर्नमेंट जीप चला रहा होता है गैरेज से ऑफिस आते वक्त। विद्यावती गवर्नमेंट को स्यू करती है कंपेंसेशन के लिए और स्टेट को लायबल माना जाता है। दूसरा केस लॉ है Kasturi Lal versus state of UP. इस केस में एक को अरेस्ट कर लिया जाता है कि उसके पास स्टोलन गोल्ड रखा हुआ है, वो गोल्ड सीज कर लिया जाता है और उसको पुलिस मलखाना में डिपॉजिट कर दिया जाता है। ये बाद में एक्विट हो जाता है, लेकिन उसी बीच एक हेड कांस्टेबल वो गोल्ड चुरा लेता है और पाकिस्तान फरार हो जाता है। ये गवर्नमेंट को स्यू करता है कि वो गोल्ड वापस करे और कंपेंसेशन प्रोवाइड करे। इस केस में ये डिसीजन होता है कि जो स्टेट है वो लायबल नहीं होगा, क्योंकि पहला पुलिस जो है वो स्टैचुरी पावर्स में थे वो काम करने के लिए और उनके पास स्टैचुरी अथॉरिटी थी कि वो फॉरेन फंक्शन के अंदर वो गोल्ड अपने पास रख सके। तो गवर्नमेंट को नॉट लायबल माना गया क्योंकि उन्होंने ये कार्य सोवरेन फंक्शन के एक्सरसाइज में किया था। तीसरा केस लॉ था chairman railway board versus Chandrima Das. इस केस में एक बांग्लादेशी वुमेन का गैंगरेप हो गया था रेलवे एम्प्लॉयज द्वारा एक रेलवे प्रीमाइसेस के अंदर। तो सुप्रीम कोर्ट ने ये हेल्ड किया कि विक्टिम भले ही फॉरेन सिटीजन हो लेकिन उसको राइट टू लाइफ का प्रोटेक्शन मिलेगा 21 कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल नंबर 21 के अंतर्गत। तो गवर्नमेंट को लायबल माना गया और कंपेंसेशन पे करने के लिए कहा गया विक्टिम को। चौथा केस लॉ था N Nagendra Rao versus state of AP. इसमें एक एपेलेंट के बहुत सारे फूड ग्रेन्स का स्टॉक और फर्टिलाइजर सीज हो जाता है, लेकिन वो बाद में नॉट गिल्टी फाउंड होता है ब्लैक मार्केटिंग और एडल्ट्रेशन के केस में, और बाद में वो जब अपनी डिलीवरी लेने जाता है उस स्टॉक की तो वो स्टॉक सड़ चुका होता है क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों में। बाद में कोर्ट ये डिसाइड करता है कि क्योंकि नेग्लिजेंट एक्ट जो था उनके स्टेट के ऑफिसर्स के द्वारा, उसके चक्कर में जो सिटीजन है वो सफ़र किया था डैमेज, और उसको लायबल माना जाता है कि वो कंपेंसेशन पे करे, और ये principle of sovereign immunity state का इस वक्त अप्लाई नहीं होगा उनको उनकी लायबिलिटी से बचाने के लिए। तो दोस्तों ये था VICARIOUS LIABILITY उस पे एक डिटेल्ड वीडियो और उससे रिलेटेड केस लॉस। ऐसे ही अन्य वीडियोस के लिए VIDHIKPEDIA को फॉलो करना ना भूलें। VIDHIKPEDIA को देखने के लिए धन्यवाद।